हेलो एवरीवन, देखिए आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे bsc 5th semester maths. सबसे पहले हम इसका थोड़ा सा सिलेबस देख लेते हैं। देखिए बेसिकली इस बार मैथमेटिक्स में आपकी दो बुक्स रहने वाली हैं। कौन कौन सी हैं भी दो बुक्स? सबसे पहली books group and ring theory and linear algebra, सबसे पहली बुक है ये और सभी के लिए ये कॉमन है I think, right. तो group and ring theory and linear algebra सबसे पहली बुक हमारी ये रहेगी। दूसरी बुक में आपके पास तीन ऑप्शन होंगे, उसमें से एक को आपको चूज़ करना होगा। कौन कौन से हैं तीन option? Number first number theory and game theory, सबसे पहला ऑप्शन आपके पास ये है। नंबर टू ऑप्शन है graph theory and discrete mathematics, number two option आपके पास है। और नंबर थ्री है differential geometry and tensor analysis, right. तो इन तीन ऑप्शन में से कोई एक बुक आपको यहाँ पर चूज़ करनी है। तो हमने जो चूज़ की है वो फिलहाल चूज़ किया differential geometry and tensor analysis. तो आज का जो टॉपिक रहेगा वो रहेगा differential geometry and tensor analysis से। तो बेसिकली इस बार दो बुक, सो बेसिकली दो बुक्स जो इस बार हमारे पास रहने वाली हैं, वे रहने वाली हैं group and ring theory and linear algebra and number two differential geometry and tensor analysis. उसके बाद ही हम graph theory and discrete mathematics या number theory and game theory पर बात करेंगे, राइट। देखिए differential geometry and tensor analysis को आ, इससे पहले हम इसके topics पर जाएं, हमको आ, जो बेसिक्स हैं इसके भी समझने होंगे। और सबसे पहला बेसिक इसमें हमारा यहाँ पर शुरू होता है पोजीशन वेक्टर से, तो राइट। तो सबसे पहले हम इसके बेसिक को समझते हैं। देखिए ये एक three N dimensional Cartesian coordinate है, यहाँ पर ये एक्स एक्सिस, ये वाई एक्सिस, ये जेड एक्सिस एंड यहाँ पर ये एक पोजीशन है, कोई पार्टिकल है पी जिसकी पोजीशन है, जिसकी पोजीशन को हमारा यहाँ पर इसमें दर्शाया गया है तीन कोऑर्डिनेट एक्स, वाई और जेड के थ्रू, राइट। Are अगर हमारा यहाँ पर ओ से पी तक की डिस्टेंस है, आर अगर पोजीशन वेक्टर है, पोजीशन वेक्टर में हमारा यहाँ पर डिस्टेंस डायरेक्शन भी आएगी, तो इसकी जो डायरेक्शन होगी वो ओ टू पी, राइट, इस टाइप से हमारा यहाँ पर इसकी डायरेक्शन होने वाली है। तो जो पोजीशन वेक्टर होता है बेसिकली वो होता है X I cap, Y J cap, Z K, Z K cap. I is for X axis, J for Y and K for Z, right. ये हमारे यहाँ पर डायरेक्शन को आप बताते हैं। फिर नंबर टू इसका टॉपिक आता है modulus of R. Modulus of R हमारा यहाँ पर क्या होता है? तो basically modulus of R means magnitude क्या होगा आर का। तो जो मॉड्यूलस ऑफ आर है सबसे पहले तो उसको हम डिनोट करते हैं इस टाइप से, एंड इसका वैल्यू होती है X square plus Y square plus Z square का अंडर रूट। अगर हमारे पास पोजीशन वेक्टर ये वाला है तब हमारा यहाँ पर मॉड्यूलस होता है ये, राइट। ये हम सबने पढ़ा हुआ है I think. Number three topic इसमें है बेसिक यूनिट वेक्टर क्या होता है, हम सबने पढ़ा होगा यूनिट वेक्टर। देखिए यूनिट वेक्टर को हम डिनोट करते हैं आर कैप से, राइट, आर कैप से, और इसकी वैल्यू होती है position vector upon modulus of R, right, या वेक्टर अपॉन मैग्नीट्यूड, इसको हम डिनोट करते हैं यूनिट वेक्टर से, राइट। तो ये होता है यूनिट वेक्टर। फिर इसमें ये टॉपिक आता है डायरेक्शंस कोसाइंस का। देखिए डायरेक्शन कोसाइंस एक बड़ा ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है और इसका आगे भी यूज़ होगा, तो इसको हम ध्यान से समझते हैं। देखिए बेसिकली अगर मैं यहाँ पर कहूँ कि जो ये ओपी वेक्टर है जिसको हमने पोजीशन वेक्टर कहा, ये एक्स एक्सिस के साथ एक एंगल लेट से अल्फा बनाता है, राइट, लेट से अल्फा ये एक एंगल बनाता है, लेट से ये वाई के साथ एक एंगल बीटा बनाता है, लेट से ये जेड एक्सिस के साथ एक एंगल गामा बनाता है, ये जो ओपी है गामा। Then जो कोस अल्फा होगा कोस बीटा होगा और कोस गामा होगा, उसी को हम क्या कहते हैं, उसी को हम कहते हैं direction cosine, right. So simple, इसको हम डिनोट करते हैं एल से, इसको हम एम से और इसको हम डिनोट करते हैं एन से। तो ये हमारा यहाँ पर कॉन्सेप्ट होता है डायरेक्शन कोसाइन का, where alpha beta and gamma जो ओपी एंगल है, जो ओपी पोजीशन वेक्टर है, उसने जो एंगल बनाया है एक्स के साथ, वाई के साथ और जेड के साथ, राइट, तो उसी को हम कहते हैं डायरेक्शन कोसाइंस, राइट। तो क्या, क्या कॉन्सेप्ट है देखिए इसका, if alpha beta and gamma are the angle which OP makes with coordinate axis O X, O Y and O Z, right, हमने यहाँ पर दिखाया किस तरह से वे बनते हैं। Then cos alpha, cos beta and cos gamma को हम डायरेक्शन कोसाइंस कहते हैं और इनको डिनोट करते हैं एल, एम और एन से, right, as simple as that. Then आता है इसमें ए स्केलर प्रोडक्ट। आपने टेंथ में भी ये पढ़ा होगा स्केलर प्रोडक्ट क्या होता है। लेट्स से हमारे पास भी है, हमारे पास दो वेक्टर हैं ए एंड बी, देन हमारा यहाँ पर ए डॉट बी जो होगा उसी को हम कहते हैं स्केलर प्रोडक्ट, राइट। तो इसको हम कहते हैं डॉट प्रोडक्ट, इसको हम डॉट प्रोडक्ट भी कहते हैं। इसकी वैल्यू होती है ए बी कोस थीटा। यहाँ पर ए और बी जो होंगे ये मैग्नीट्यूड होंगे, right, and cos theta, theta angle होगा ए और बी के बीच का। देखिए एक इसमें बड़ा ही, अ, इंटरेस्टिंग, अ, क्वेश्चन बन सकता है कि इसको स्केलर प्रोडक्ट क्यों कहते हैं। देखिए स्केलर प्रोडक्ट इसको इसलिए कहते हैं क्योंकि ये जो प्रोडक्ट है ए बी कोस थीटा, ये भी एक्चुअली में एक स्केलर क्वांटिटी है। स्केलर क्वांटिटी मीन्स इसके पास भी कोई डायरेक्शन नहीं है, राइट। तो ये भी हमारा यहाँ पर स्केलर क्वांटिटी है। लेकिन जब वेक्टर प्रोडक्ट की हम बात करते हैं, जैसे लेट्स से ए क्रॉस बी, ये हमारा यहाँ पर क्या होगा, वेक्टर प्रोडक्ट होगा। तो इनका जो प्रोडक्ट आएगा A B sine theta and N cap, that is vector quantity. लेकिन ये वेक्टर क्वांटिटी नहीं है, ये स्केलर क्वांटिटी है, ये वेक्टर क्वांटिटी है, राइट। तो ये इसमें डिफरेंस है, तभी इसको स्केलर और इसको वेक्टर प्रोडक्ट कहते हैं, राइट। अ, इसमें थोड़ा सा आपको ये समझना होगा, इफ आई डॉट आई है उसकी वैल्यू भी वन होती है, इफ जे डॉट जे है उसकी वैल्यू भी वन होती है, इफ के डॉट के है उसकी वैल्यू भी वन होती है। लेकिन अगर आई डॉट जे तो उसकी वैल्यू ज़ीरो होती है, राइट। इसी प्रकार आपको ये याद रखना है। फिर हम बात करेंगे, अ, जो वेक्टर प्रोडक्ट है, राइट, वो क्या होता है। तो देखिए वेक्टर प्रोडक्ट जिसको हम क्रॉस प्रोडक्ट भी कहते हैं, लेट्स से हमारे पास दो वेक्टर हैं ए एंड बी, देन हमारा यहाँ पर जो क्रॉस प्रोडक्ट होता है ए क्रॉस बी, दैट होता है A B sine theta dot direction के लिए एन कैप। तो इसको हम कहते हैं क्रॉस प्रोडक्ट। इसको हम वेक्टर प्रोडक्ट भी कहते हैं क्योंकि ये जो A B sine theta N cap है that actually a vector quantity. यहाँ पर ये क्या होती है, ये वेक्टर क्वांटिटी होती है, वेक्टर क्वांटिटी होती है। या मैं कह सकता हूँ ए डॉट बी क्या है, ये वेक्टर क्वांटिटी है, ये वेक्टर क्वांटिटी है, राइट। या इसको मैं कह, कह सकता हूँ लेट से एक अलग वेक्टर है, ए क्रॉस बी को अगर मैं यहाँ पर कहूँ तो ए क्रॉस बी चूंकि ये एक वेक्टर क्वांटिटी है तो इसको हम कह सकते हैं लेट से ये एक सी वेक्टर है, कोई अलग वेक्टर है, राइट, क्योंकि ये ए क्रॉस बी भी एक वेक्टर ही है, राइट। ये जो प्रोडक्ट है दैट एक्चुअली ए वेक्टर, तो इसको हम एक अलग वेक्टर का नाम दे देते हैं, लेट से ये सी कैप है, तो सी वेक्टर है, राइट।
अगर मैं यहाँ पर इसमें बात करूँ तो अगर ए डॉट बी अगर कोई दो वेक्टर हैं और वे पैरेलल हैं तो उनका जो क्रॉस प्रोडक्ट होता है वो हमारा यहाँ पर क्या होता है, वो ज़ीरो होता है। देन हम बात करते हैं ट्रिपल प्रोडक्ट की। आपने फर्स्ट सेमेस्टर में ट्रिपल प्रोडक्ट का कॉन्सेप्ट भी पढ़ा होगा। इसमें तीन प्रोडक्ट होते हैं। सबसे पहला ये भी इस एक सबसे पहला होता है इसमें स्केलर ट्रिपल प्रोडक्ट, दूसरा होता है इसमें vector triple product. Scalar triple product में जो प्रोडक्ट आता है दैट एक्चुअली स्केलर क्वांटिटी, जैसा हमने स्केलर प्रोडक्ट में पढ़ा था, और वेक्टर ट्रिपल प्रोडक्ट में जो रिजल्ट आता है वो वेक्टर क्वांटिटी होता है। ये कैसे होता है ये, राइट, ये भी हम देखेंगे। लेट्स से इसको हम डिनोट करते हैं A dot B cross C, right, इसमें क्रॉस भी आएगा तो A dot B cross C, इसमें तीन वेक्टर हैं। यहाँ पर आप देख रहे होंगे बी क्रॉस सी है, बी क्रॉस सी है दैट मीन्स इसका जो प्रोडक्ट होगा वो एक वेक्टर क्वांटिटी हो, हो, होगी। लेट्स से ये डी वेक्टर है क्योंकि सी इसमें है, लेट्स से ये वेक्टर है डी, तो ये हो जाएगा ए डॉट डी, क्योंकि डी भी एक वेक्टर है, राइट, क्योंकि बी क्रॉस सी क्या है, ये एक वेक्टर क्वांटिटी है, ये मैंने आपको ऊपर बताया था। लेट्स से ये जो बी क्रॉस सी है इसकी वैल्यू आती है D vector, then A dot D, right. तो आप, आप यहाँ पर ध्यान से देख पा रहे होंगे ये क्या है, स्केलर डॉट प्रोडक्ट बन जाएगा और ये एक स्केलर क्वांटिटी होती है, इसलिए हम इसको क्या कहते हैं, स्केलर ट्रिपल प्रोडक्ट। इस ये हमारा यहाँ पर इक्वल हो जाएगा B dot C cross A के, C dot A cross B के, या इसको ए बी और सी इन इस टाइप से भी हम इसको डिनोट कर सकते हैं। इसको आसानी से अगर आपको करना हो, लेट्स से ए हमारा यहाँ पर है A one I cap, A two J cap plus A three K cap, या बी हमारा यहाँ पर है B one I cap plus B two J cap plus B three K cap. Let's say C हमारे पास है C one I cap, C two J cap plus C three K cap. तो हमारा यहाँ पर जो प्रोडक्ट आएगा वो हो जाएगा A B C is equal to is equal to A one A two A three B one B two B three C one C two C three, right. ये हमारा यहाँ पर इस तरह से इसकी हम वैल्यू भी फाइंड आउट कर सकते हैं। आपको यह याद रखना होगा कि I J K is equal to one होता है, राइट, ये आपको याद रखना होगा। उसी प्रकार vector triple product, let's say तीन हमारे पास वेक्टर हैं A B and C, then vector triple product में क्या होगा, ये हो जाएगा हमारा यहाँ पर A cross B cross C, right. इस तरह से हम यहाँ पर इसको कह सकते हैं A cross B cross C, या इसका जो वैल्यू आएगी वो हमारे पास हो जाएगी ए डॉट सी, यहाँ पर ये हो जाएगा B minus A B A dot B, यहाँ पर ये हो जाएगा सी, यहाँ पर ये हो जाएगा सी, राइट। सबसे पहले हम इनका करेंगे ए सी बी बाहर, देन ए बी सी बाहर, राइट। ये हमारा यहाँ पर इसकी वैल्यू इस टाइप से हम यहाँ पर निकाल सकते हैं। यहाँ पर इसको वेक्टर ट्रिपल प्रोडक्ट क्यों कहते हैं, क्योंकि बी क्रॉस सी जैसा मैंने कहा, let's say B cross C, क्योंकि ये एक वेक्टर क्वांटिटी होगी, लेट्स से ये डी वेक्टर है डी, तो ये हो जाएगा ए क्रॉस डी। अब यहाँ पर चूंकि क्रॉस है तो यहाँ पर जो ए क्रॉस डी आएगा वो भी क्या होगा, वो भी वेक्टर क्वांटिटी ही होगी। That's why it is called vector triple product, right.
देन आपको बार बार यूज़ देखने को मिलेगा डेल का। वेक्टर डिफरेंशियल ऑपरेटर क्या होता है? देखिए वेक्टर डिफरेंशियल ऑपरेटर की वैल्यू होती है I cap del upon del x plus j cap del upon del y plus k cap del upon del z, right. इसका यूज़ यूज़ कहाँ पर होता है? इसका यूज़ आप कर सकते हो डाइवर्जेंस ऑफ वेक्टर ए या कर्ल ऑफ वेक्टर ए निकालने में, या कोई भी वेक्टर का डाइवर्जेंस ऑफ कर्ल निकालने में इसका यूज, यूज़ हो सकता है। जब हम डाइवर्जेंस निकालते हैं तो हमारा यहाँ पर डॉट आता है, और जब हम कर्ल निकालते हैं तो यहाँ पर क्रॉस प्रोडक्ट आता है। तो ये कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट थे जो आपको पता होने चाहिए। इससे पहले हम diffrential geometry में आगे बढ़ें, तो आई होप आपको ये समझ में आए होंगे। If you have any questions, basic में अगर आपको कोई क्वेश्चन है तो आप पूछ सकते हैं। और जल्दी हम मिलते हैं unit 1 हमारी है उसके साथ, राइट। So that that's all.